Good morning to all of you. आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम हमारी कक्षा को आगे बढ़ा रहे हैं न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष। अब तक की तीन कक्षाओं के अंदर हमने वैश्वीकरण, उदारीकरण, आयात, निर्यात, व्यापार अवरोधक, विश्व व्यापार संगठन, बहुराष्ट्रीय कंपनियां, उदारीकरण और वैश्वीकरण के भारतीय अर्थव्यवस्था के ऊपर पड़ने वाले जो प्रतिकूल प्रभाव हैं उन सभी के बारे में जाना। अब हम यहाँ देखेंगे न्याय संगत वैश्वीकरण के लिए संघर्ष कि जो वैश्वीकरण और उदारीकरण की जो प्रोसेस अपनाई गई थी, क्या वो बिल्कुल सही थी या उसके अंदर कोई दोष भी थे। हमने इसके गुणों के बारे में तो अध्ययन कर लिया, अब यहाँ पर हम किसके बारे में कि क्या वो न्याय संगत थी, क्या उसके अंदर कोई कमियां थी, उसके बारे में जानेंगे। तो यहाँ मैं बात करता हूँ इसके दोष की। तो सबसे पहला जो दोष है वो क्या था, छोटे उद्योगों को नुकसान। छोटे उद्योगों को नुकसान। अब नुकसान कैसे हुआ, जो बड़ी बड़ी बहुराष्ट्रीय कंपनियां थी जिनका बजट बहुत ज़्यादा था, उनकी जो वस्तुएं बनती थी उन वस्तुओं के साथ प्रतियोगिता करने में जो छोटे कुटीर उद्योग के उत्पादक थे वो समर्थ नहीं थे। वो बाजार की जो मांग थी उसके अनुसार क्या नहीं कर पाते थे, उत्पादन नहीं कर पाते थे। इस कारण बहुराष्ट्रीय कंपनियों के माल से जो है बाजार अटा पड़ा रहता था, बड़े खूबसूरत दिखाई देते थे, तो उपभोक्ता उसकी तरफ आकर्षित हुआ और उन्होंने छोटे उत्पादों उत्पादक के जो उत्पाद थे उनको खरीदना क्या कर दिया, बंद कर दिया। दूसरी बात थी बेरोजगारी का बढ़ना। अब ये बेरोजगारी कैसे बढ़ गई, बड़ी बड़ी जो है अच्छी मशीनें आने की वजह से काम करने वालों की संख्या क्या हो गई, घट गई। और पूंजी प्रधान व्यवस्था जब बनेगी तो किसी भी देश के अंदर बेरोजगारी बढ़ने की क्या हो जाएगी, संभावना, क्योंकि उद्योगों के ऊपर नियंत्रण किसका हो गया, केवल पूंजीपतियों का, और वो अब मजदूरों की बजाय मशीनों से काम लेना क्या है, बेहतर समझने लगे। उससे क्या हुआ, बेहतर समझने लगे। और तीसरी जो बात होगी, जब बेरोजगारी आ जाएगी तो गरीबी रेखा के नीचे के लोगों की संख्या बढ़ गई। संख्या क्या हो गई, बढ़ गई, क्योंकि बेरोजगारी होने की वजह से क्या हुआ, वो लोग जो है अपने अनुसार जो है प्रतिस्पर्धा नहीं कर पाए। और जब बेरोजगारी होगी तो व्यक्ति को जब काम नहीं मिलेगा तो उसकी जो आर्थिक वृद्धि है वो क्या हो जाएगी, रुक जाएगी, और गरीब व्यक्ति और ज्यादा क्या हो जाएगा, गरीब हो जाएगा। इसके अलावा कृषि पर प्रतिकूल प्रभाव, क्योंकि जो अमेरिका ने जब उदारीकरण और वैश्वीकरण की नीति अपनाई तो उनका मुख्य ध्येय जो था वो कृषि उत्पाद से संबंधित नहीं था, द्वितीयक और तृतीयक उत्पादों से संबंधित था। जबकि भारतीय अर्थव्यवस्था जो है 75% तक किसके ऊपर निर्भर करती थी, कृषि के ऊपर। तो विश्व व्यापार संगठन ने ऐसे कोई नियम नहीं बनाए जिससे कृषि क्षेत्र के ऊपर क्या पड़ता, अच्छा असर पड़ता, अनुकूल पड़ता। तो भारत की जो कृषि जो व्यवस्था थी वो अंतर्राष्ट्रीय जो कृषि व्यवस्था थी उसके साथ प्रतिस्पर्धा करने में क्या होगी, अक्षम हुई। और पांचवा था अकुशल कस अकुश अकुशल जो है श्रमिक, बेरोजगार हो गए। जो व्यक्ति अच्छी तकनीक नहीं जानते थे, मशीनें नहीं चलाना जानते थे, उन व्यक्तियों का रोजगार क्या हो गया, छिन गया। तो वैश्वीकरण जो होता है उसका जो है फायदा भी हुआ, उसके साथ साथ वैश्वीकरण की वजह से बहुत अधिक हमें क्या हुआ, नुकसान हुआ। इसके अलावा आर्थिक विकास के लिए और भी बता देता हूं। नंबर छह, विदेशी कर्ज में बढ़ोतरी। विदेशी कर्ज में बढ़ोतरी हो गई। अब ये कैसे हुआ? हमने हमारी उत्पादन क्षमता को बढ़ाने के लिए क्या किया, विदेशों से कर्ज लिया, और हम जब अपनी जो कंपनियां हैं वो उस तरीके का उत्पादन नहीं कर पाई तो हम उस कर्ज को भी क्या नहीं कर पाए, चुका नहीं पाए। इसकी वजह से भी जो है बहुत ज़्यादा क्या हुआ, देश का नुकसान हुआ। लेकिन अगर हम रियल के अंदर इन चीज़ों को अगर देखें तो अब धीरे धीरे जब विकसित राष्ट्रों ने यह देखा कि अब विश्व व्यापार संगठन का कोई औचित्य नहीं रह गया है, तो उन्होंने विश्व व्यापार संगठन के जो निर्णय थे उनको भी बदलना क्या कर दिया, शुरू कर दिया। तो इस कारण जो है विश्व व्यापार संगठन को क्या करना चाहिए कि जो विकासशील राष्ट्र हैं उनको भी क्या हो, फायदा हो। किसको फायदा हो? विकासशील राष्ट्र को फायदा हो और वैश्वीकरण न्याय संगत बने। तो फिर क्या करना चाहिए, न्याय संगत नियम बनाने चाहिए। विश्व व्यापार संगठन को जो है ऐसे नियम बनाने चाहिए जिसके अंदर जो है विकसित राष्ट्र क्या करे, विकासशील देशों को भी मिलकर के साथ ले चले, उनके हितों का भी क्या रखा जाए, ख्याल रखा जाए, तभी वैश्वीकरण की प्रक्रिया को क्या बनाया जा सकता है, सफल बनाया जा सकता है। इसके साथ हमारे इस पाठ का समापन होता है। आइए अब अभ्यास के प्रश्नों को जो है हम हल करते हैं। तो पहला है वैश्वीकरण से आप क्या समझते हैं? तो आप सभी को पता है कि अधिक विदेशी व्यापार, अधिक विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश के लिए बाजारों और उत्पादन में क्या करना, तीव्र एकीकरण करना। दो या दो से अधिक राष्ट्रों के बीच जो है तेज गति से व्यापार को क्या करना, बढ़ाना, विभिन्न देशों के बीच परस्पर संबंध रखना, तीव्र एकीकरण की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, वैश्वीकरण। दूसरा है भारत सरकार द्वारा विदेशी व्यापार और विदेशी निवेश पर अवरोधक लगाने के कारण क्या थे? तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि स्वतंत्रता के बाद भारतीय सरकार ने क्या किया था, व्यापार पर अवरोध लगाए। क्यों? क्योंकि वो चाहते थे कि जो भारतीय देश के जो उत्पादक हैं उनको विदेशी प्रतिस्पर्धा से क्या दिया जाए, संरक्षण दिया जाए। अगर हमने विश्व व्यापार के लिए भारत को खोल दिया तो भारतीय जो उद्योग है वो क्या हो जाएंगे, चौपट हो जाएंगे, क्योंकि हम वो वैसा माल जो है नहीं बना पा रहे जो विकसित राष्ट्र बनाते हैं। इसलिए अपने उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए, क्योंकि उस टाइम में हम ऐसे हालात में नहीं थे कि वैश्विक जो बाजार है उसके अंदर अपनी प्रतिस्पर्धा कर पाएं, इसलिए भारत ने क्या किया, जो बहुत महत्वपूर्ण आवश्यक चीजें थी जैसे पेट्रोल हो गया, उर्वरक हो गया या मशीनें, जिनकी हमें ज़्यादा सख्त जरूरत थी, उनके ऊपर तो हमने अवरोध लगाया नहीं, बाकी सब पे हमने क्या लगा दिया, अवरोध। और जैसे ही हम संपन्न हो गए तो उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर हमने उदारीकरण को अपना दिया और इन अवरोधों को क्या कर दिया, हमने हटा दिया।
उसके बाद है श्रम कानूनों में लचीलापन कंपनियों को कैसे मदद करेगा। इससे क्या होगा, कंपनियाँ जो होगी वो दूसरे राष्ट्र के अंदर अपने उत्पाद लगाने में क्या होगी, सक्षम हो जाएगी। अगर कंपनियों को छूट दी जाएगी, विदेशी निवेश को आकर्षित करने के लिए जो है सरकारें क्या करती है, श्रम को लचीलापन कर देती है कि आप यहाँ आकर के काम कर सकते हैं। तो अब कंपनियाँ क्या करेगी, नियमित आधार पर श्रमिकों को क्या देगी, रोजगार देने की अपेक्षा उनके ऊपर काम का अधिक दबाव होगा। तो लोचदार जो ढंग से अगर छोटी अवधि में काम पर वो रखेगी तो लागत क्या हो जाएगी, उसकी कम हो जाएगी। और अगर कंपनियाँ जो हैं, कोई भी सरकार उनको अच्छी छूट देगी, वो वहाँ पर क्या करेंगी, फिर उद्योग धंधे लगाएँगी। उसके अलावा दूसरा है हमारे पास अगला प्रश्न, दूसरे देशों में बहुराष्ट्रीय कंपनियाँ किस प्रकार उत्पादन पर नियंत्रण रखती है। तो वो क्या करती है, अपने जो अनुसंधान केंद्र है वहाँ पर पहले उनके डिजाइन बनाएगी। पहले तो क्या बनाएगी, किसी भी कार का डिजाइन बना लिया। फिर क्या करती है, छोटी छोटी इकाइयाँ विभिन्न देशों में स्थापित करके उसके कलपुर्जे बनवाएगी। क्या बनवाएगी, कलपुर्जे बनवाएगी दूसरे देशों के अंदर। फिर क्या करे कराएगी, किसी अन्य स्थान के ऊपर जहाँ सस्ता श्रम है वहाँ पर इन कल पुर्जों को जोड़कर क्या बनाएगी, मशीन बनाएगी। और उसके बाद में उपभोक्ता जहाँ बाजार होते हैं वहाँ पर क्या बनाएगी, कॉल सेंटर बनाएगी। ये चार मैंने आपको महत्वपूर्ण चीजें बताई थी उस टाइम। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास आता है, विकसित देश विकासशील देशों से उनके व्यापार और निवेश का उदारीकरण क्यों चाहते हैं। तो मैंने आपको बताया था कि जो विकसित देश हैं वो क्या करना चाहते हैं, पहले तो लाभ अर्जित करना चाहते हैं। अपने देश में तो उनका माल अब क्या नहीं हो सकता, बिक नहीं सकता, क्योंकि वहाँ पर माल की क्या है, बहुत ज़्यादा पूर्ति हो गई है और मांग वहाँ पर क्या होती है, कम होते हैं। और विकसित देशों के अनुसार जो व्यापार अवरोध होते हैं वो क्या होते हैं, हानिकारक होते हैं, क्योंकि ये व्यापार और निवेश को प्रभावित करते हैं। इसलिए जो विकसित राष्ट्र होते हैं वो विकासशील देशों से क्या चाहते हैं कि व्यापार और निवेश के मार्ग आने वाली अवरोध को आप क्या कर दें, दूर कर दें। लेकिन बहुत से देश इनको क्या रखते हैं, बरकरार भी रखते हैं और वो कहते हैं कि ये अनुचित है, ये देश के विकास में क्या है, बाधक है। वैश्वीकरण का प्रभाव एक समान नहीं है, तो वो मैंने आपको बताया भी था। इसके अच्छे प्रभाव मैंने बताए थे, उपभोक्ता को कम मूल्य पर जो है वस्तुएँ मिल जाती हैं, कच्चा माल की आपूर्ति हो जाती, इससे स्थानीय कंपनियाँ समृद्ध हो जाती। बुरा प्रभाव क्या था, जो छोटे व्यापारी होते हैं, छोटे जो उद्योग धंधे होते हैं वो चौपट हो जाते हैं। श्रम कानूनों में लचीलापन अगर ज़्यादा आ जाएगा तो श्रमिक क्या हो जाएँगे, बेरोजगार हो जाएँगे। उसके बाद सातवां है, व्यापार और निवेश नीतियों का उदारीकरण वैश्वीकरण प्रक्रिया में कैसे सहयोग होता है। तो सरकार क्या करती है, अवरोध और प्रतिबंधों को हटाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, उदारीकरण कहते हैं। क्या बोलते हैं, उदारीकरण। और व्यापार के उदारीकरण से क्या हो गया, व्यवसायियों को मुक्त रूप से फैसले लेने की अनुमति मिलेगी, वे क्या आयात करना चाहते हैं, क्या निर्यात करना चाहते हैं, सरकार उनके ऊपर कम नियंत्रण रखेगी, इससे उसे अधिक उदार कहा जाता है। उसके बाद नंबर आठ, विदेशी व्यापार विभिन्न देशों के बाजारों के एकीकरण में किस प्रकार मदद करता है। मैंने आपको बताया था कि भारत में आप विभिन्न प्रकार की अब कारें देखती हैं, उसका कारण क्या है, विदेशी व्यापार है। नहीं तो भारत के अंदर एम्बेसडर कार आपको दिखाई देती थी, भारत के अंदर आप सैकड़ों प्रकार के मोबाइल्स देखते हैं, उसका प्रयोग करना आजकल हम शान की बात समझते हैं। तो चीन का जो मोबाइल है उससे भारतीय बाजार क्या है, भरा पड़ा है। और ये सारा किसकी वजह से हुआ था, विदेशी व्यापार की वजह से। भारत का माल अमेरिका गया, अमेरिका का भारत, अमेरिका का इंग्लैंड, भारत का इंग्लैंड गया। उसके बाद नंबर नौ है, वैश्वीकरण भविष्य में जारी रहेगा, क्या आप इसकी कल्पना कर सकते हैं? तो वैश्वीकरण भविष्य में भी जारी रहेगा। क्यों रहेगा कि आज से बीस साल पहले पूरा विश्व एक स्थानीय बाजार की भांति जो है लोगों की पहुंच में आ गया, और आज के समय में पाए जाने वाले व्यापार अवरोधक अब समाप्त हो जाएंगे। हम बिना किसी अतिरिक्त करके किसी भी देश में अपनी पसंद की वस्तु क्या कर पाएंगे, मंगवा पाएंगे। उसके बाद है, मान लीजिए कि आप दो लोगों को तर्क करते हुए पाते हैं, कह रहा है वैश्वीकरण ने हमारे देश में विकास किया, दूसरा कह रहा है कि उसने क्षति की, तो आप इन लोगों का जवाब कैसे देंगे? अब उसका जवाब हमें ये देना कि दोनों के तर्क अपनी अपनी जगह सही है, क्योंकि कुछ ऐसे भी क्षेत्र हैं जहां पर वैश्वीकरण ने हमारे विकास को क्षति पहुंचाई और कुछ क्षेत्र ऐसे हैं जहां हमें सहायता मिली है। लेकिन वर्तमान समय के अनुसार वैश्वीकरण हमारी जरूरत है। बिना वैश्वीकरण के हम क्या नहीं कर सकते, विकास नहीं कर सकते। हमारे देश में क्या है, पूंजी की कमी है, तो हमने उद्योग धंधों की स्थापना करनी होगी, तो हमें क्या करना होगा, विदेशी पूंजी निवेश को बढ़ावा देना होगा, और वो तभी दिया जाएगा जब हम वैश्वीकरण का क्या देंगे, सहयोग करेंगे। इसी के साथ हमारे इस पाठ का समापन होता है। अभ्यास के सभी प्रश्नों को आप अच्छे प्रकार से याद रखेंगे और उन्हें कॉपी में नोट करेंगे। Thank you.
Take control.